नमस्कार, आप देख रहे हैं समाचार 24 plus और मैं हूं आपके साथ हनी सहगल। मैं इस वक्त मौजूद हूं अमर कॉलोनी राधा कृष्ण मंदिर में, जो कि पंडित सोहन लाल जी की देन है और उनके अथक प्रयासों के द्वारा सोहन लाल जी के द्वारा ये मंदिर की स्थापना हुई थी। मेरे साथ आज उन्हीं के शिष्य और यहाँ के बहुत ही सीनियर पुजारी सतीश शुक्ला जी मौजूद हैं, जो कि सोहन लाल जी के शिष्य रह चुके हैं। आज ये मंदिर किस तरह से बना था, कैसे बना था और आज इतने भक्त इस मंदिर के अंदर जुड़ चुके हैं, जानेंगे सतीश शुक्ला जी से। शुक्ला जी, सोहन लाल जी के बारे में जानना चाहेंगे, उनके प्रयासों से लोग कहते हैं ये मंदिर बना था, यहाँ पे जंगल था।
बिल्कुल सही है पंडित जी। जब देश का विभाजन हुआ, रावलपिंडी से चल करके बाड़ा हिंदू राव आए, भगवान किशन जी का एक छोटा सा फोटो लेकर के आए थे, वहाँ स्थापना किए। सन 1952 में बी ब्लॉक डबल स्टोरी में उन्होंने ठाकुर जी को ला करके स्थापना किए। पंडित जी की ये चिंता होती थी कि मेरे मरने के बाद इस ठाकुर जी का क्या होगा, इनकी कौन सेवा करेगा। फिर पंडित जी डीडीए से यह जगह लिए और उनकी यह अथक प्रयास होता था कि एक आदमी से पैसा लेकर के ये मंदिर नहीं बनाऊंगा, 2-2 रुपया लेकर के, 1-1 रुपया लेकर के पंडित जी मंदिर बनाए।
सोहनलाल जी का देहांत कब हुआ और वो किस तरह से हम लोगों को छोड़ के चले गए?
2011 में 27 दिसंबर 2011 पंडित जी का देहांत हुआ। उनके जाने के बाद जितना भी इस मंदिर में आप देख रहे हैं, जो भी बना है ये पंडित जी के अथक प्रयास से बना है। उनके जाने के बाद कुछ भी किसी ने निर्माण नहीं किया। जो पंडित जी बनाए हैं उसी के अगर देख रेख हो जाए, उसमें सिर्फ चूना लग जाए, पेंट पॉलिश हो जाए, तो उनकी आत्मा को बहुत बड़ी शांति मिलेगी।
सोहनलाल जी के जो परिवार है, उनके सुपुत्र हैं बड़े बेटे विजय जी, वो भी मंदिर की बहुत ज़्यादा देख रेख करते हैं, आए दिन मंदिर में जुटे रहते हैं, आए दिन मंदिर की सेवा में लगे रहते हैं और आपके बहुत ही अच्छे मित्र हैं। उनके बारे में जानना चाहेंगे किस तरह से वो सेवा करते हैं।
जी, मित्र तो नहीं कहेंगे, वो तो मेरे भाई हैं, गुरु भाई हैं। पंडित जी के जाने के बाद बृजमोहन जी ने इस मंदिर को संभाला। पंडित जी की जो कमियां हैं उसे वो पूरा करते हैं। बहुत धैर्यवान पुरुष हैं, बहुत सहन शक्ति है बृजमोहन के पास। सबकी बात सुन करके सबको साथ लेकर के इस मंदिर के विकास के लिए चलते हैं और बहुत सोच समझ है। अभी आपने देखा होगा थोड़े दिन पहले श्रीमद् भागवत का आयोजन किया गया। विजय जी बहुत चढ़ बढ़ करके हिस्सा ले रहे थे। दुर्भाग्य है कि भगवान किशन के जन्मदिन वाले दिन वह आदमी इतना डांस किए और उसी समय इनकी तबीयत खराब हो गई। विगत अगले साल इनके हार्ट का ऑपरेशन हमने कराया था मैक्स में, और पंकज जी को लेकर के उनकी भागवत कैसे सफल हो इसको लेकर के हमेशा चिंतित रहते थे। और जैसे ही भागवत समाप्त हुआ जन्मोत्सव के बाद वो आए और गिर पड़े और सांस इतनी तेज उखड़ गई। आज वह मैक्स में एडमिट हैं, न अपनी सांस ले पा रहे हैं, मृत्यु और से संघर्ष कर रहे हैं।
क्या लगता है कि हम सब नहीं चाहते कि विजय जी हमको छोड़ के जाएं, लेकिन भगवान की कृपा है और जैसे कि आप बता रहे हैं कि किशन के जन्मदिन के अंदर इतनी बड़ी घटना होना, किशन जी ने अपने पास उनको अंदेशा देना, क्योंकि आप लोग पंडित हैं, आप लोग ब्राह्मण हैं, आप बता सकते हैं अगर किसी का समय निकट आता है तो उसको क्या पता लग जाता है, अंदरूनी भावनाएं क्या बताती हैं?
बिल्कुल पता चल जाता है। और इस मंदिर का और उनकी माता जी का दुर्भाग्य होगा, मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ, 3 साल से उनकी माँ बेड पर पड़ी हैं। विजय जी जैसा माँ की सेवा करने वाला भी कोई नहीं होगा। माता जी को स्नान कराना, लैट्रिन बाथरूम कराना, तो अगर विजय जी को कुछ हो गया तो पूरा परिवार टूट जाएगा और मंदिर टूट जाएगा।